अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे murgh Afghani. ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और बनने में भी बहुत ही आसान होता है। तो देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इस recipe के लिए मैंने लिया है हाफ़ किलोग्राम चिकन। इस चिकन के अंदर मैंने इस तरह से कट्स लगा लिए हैं ताकि मसाला अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाए। और इसका सबसे मेन इंग्रेडिएंट कसूरी मेथी, ये एक बड़ा चम्मच लिया है। और ये चार बड़े चम्मच फ्रेश क्रीम ली है, चार बड़े चम्मच दही ली है। और ये काजू बादाम, इसको मैंने गर्म पानी में भिगो दिया है। आठ दस काजू हैं, आठ दस बादाम हैं और ये एक बड़ा चम्मच मगज़ के बीज है। इनको गर्म पानी में भिगो के रखा है और इसका जो पानी था वो फेंक दिया है। उसके बाद ये मैंने साफ़ पानी लिया है और लिया है ये मैंने एक टेबलस्पून लेमन लेमन जूस और ये एक छोटा चम्मच हरी मिर्ची का पेस्ट। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और ये ली है मैंने हरे धनिए की डंडियाँ, ये एक बड़ा चम्मच है। और मैंने एक बड़ा चम्मच ऑयल लिया है, आप चाहें तो बटर, घी कुछ भी ले सकते हैं। और ये एक बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है। और ये सूखे मसालों में लिया है आप एक छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, पाउडर आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच काला नमक।
एक छोटा चम्मच चाट मसाला,
नमक को थोड़ा ध्यान से लें क्योंकि चाट मसाले में भी नमक होता है और ये भी नमक लिए हैं हमने। इन काजू बादाम मगज़ का हमको पेस्ट बना लेना है। आप चाहें तो इनको गर्म पानी में भिगो के ना रखने की बजाय उबाल भी सकते हैं। अब इसका हम पेस्ट बना लेंगे। सभी चीज़ों का मैंने पेस्ट बना लिया है, बिल्कुल बारीक पेस्ट बनाना है। अब हम सभी मसालों को मिक्स कर लेंगे। ये फ्रेश क्रीम है, चार बड़े चम्मच, चार बड़े चम्मच दही, एक छोटा चम्मच हर हरी मिर्च का पेस्ट, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, एक बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और ये एक नींबू का जूस, ये एक बड़ा चम्मच है,
एक बड़ा चम्मच ऑयल।
और ये हरे धनिया की डंडियाँ और ये काजू बादाम का पेस्ट, ये बिल्कुल बारीक पेस्ट है। और सभी सूखे मसाले, इन सभी को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब हम इस बैटर में बोटियों को डिप करके रख देंगे।
इस बैटर को हमें कम से कम दो घंटे के लिए मैरिनेशन पर छोड़ना है। अगर आपके पास टाइम हो तो आप इसे ज़्यादा देर के लिए भी मैरिनेशन पे छोड़ सकते हैं। चिकन को मैरिनेट हुए दो घंटे हो चुके हैं। अब हम इसे रोस्ट करेंगे।
एक पैन में दो बड़े चम्मच बटर लेना है और इन सभी बोटियों को लो टू मीडियम फ्लेम पर रोस्ट कर लेना है। मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट बाद ये बोटियाँ नीचे से थोड़ी थोड़ी रोस्ट होने लगी हैं, तो हम इन्हें पलट देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर ये बोटियाँ दस से पंद्रह मिनट में चारों तरफ से अच्छी तरह से रोस्ट हो जाएंगी। देखिए चारों तरफ से ये बोटियाँ कितने अच्छे से रोस्ट हो गई हैं और ये गल भी गई हैं। इसकी पहचान है कि हड्डी से गोश्त अलग होने लगा है। ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट और जूसी murgh Afghani बिल्कुल तैयार है। आप इसे नान के साथ, लच्छा पराठा के साथ या रुमाली रोटी के साथ, किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं।